तो देखिए वर्ड टू वर्ड चलेंगे हम। हमने वर्ड पकड़ा झार। झार हमको हल्का हल्का साउंड दे रहा है झरने का टाइप का, ठीक है? और झरने के पास अगर रहना है तो मैं चार पाई यूज़ नहीं कर सकता, मुझे छह पाई यूज़ करना पड़ेगी, क्योंकि चार पाई झरने के फ्लो में बह जाएगी। तो मेरे को मज़बूत चाहिए तो मैंने छह पाई यूज़ करी, ठीक है? और छह पाई यही हमारी ट्रिक है, छह से हमारा बना छऊ और पाई से बना हमारा पाइका। छऊ और पाइका, ये दो जो लोक नृत्य हैं, ये किससे रिलेटेड है? झारखंड से रिलेटेड है, ठीक है? तो आराम से आप इसको इमेज में अपने बिठा सकते हैं, दिमाग में बिठा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला आता है दोस्तों, हम बात करते हैं असम की। असम के लोक नृत्य के ट्रिक देखिए। ऐसे देखिए कि असम की एक बहू है, जिसने क्या करा, काले गोपाल के साथ भाग गई। तो असम की बहू काले गोपाल के साथ भाग गई, सिंपल सा। असम की बहू काले गोपाल के साथ भाग गई। तो बहू से बना बीहू और काले गोपाल से बना हमारा कली गोपाल। तो दोस्तों ये दो जो लोक नृत्य हैं, ये किससे रिलेटेड है? असम से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए आगे और देखते हैं हम। पंजाब। पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब में ऐसे देखिए कि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नशा चलता है पंजाब में। तो वहाँ पर लोगों के साथ साथ में जो पशु पक्षी भी रहते हैं, वो भी क्या करते हैं, नशे में रहते हैं। तो वहाँ के जो गिद्ध रहते हैं, वो भी भाँग पीते हैं, सिंपल सी बात। पंजाब के गिद्ध भी भाँग पीते हैं, बस यही ट्रिक है सिंपल सी, पंजाब के गिद्ध भी भाँग पीते हैं। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, जो मैं आपको बताते जा रहा हूँ आप बस वो देखते जाइए, लास्ट में आपको पता चलेगा कि आपको सारा याद हो चुका है, ठीक है। अभी बस खाली बस वीडियो को एंजॉय करिए। गिद्ध भी भाँग पीते हैं, तो गिद्ध से बना हमारा गिद्दा और भाँग से बना हमारा भांगड़ा। तो ये दो जो लोक नृत्य हैं ये किससे रिलेटेड है? पंजाब से। चलिए आगे और बात करते हैं हम। अगला आता है दोस्तों हमारा राजस्थान। राजस्थान के लोक नृत्य देखते हैं। तो स्टोरी देखिए, ध्यान से सुनिएगा। मैं राजस्थान गया, आप सभी को पता ही है राजस्थान का एक बहुत ही स्पेशल एक नृत्य होता है कठपुतली नृत्य, ये तो सभी को पता ही है, ठीक है। और क्वेश्चन जो आता है वो इससे नहीं आता है, अलग क्वेश्चन आता है। तो देखिए हम कैसे निकालेंगे, देखिए स्टोरी ध्यान सुनेगा। तो मैं राजस्थान गया कठपुतली नृत्य देखने। तो राजस्थान में कठपुतली नृत्य देखने के लिए मैं खूब घूमा वहाँ पर, और इतनी भयंकर वहाँ पर गर्मी है कि ऐसी गर्मी है कि बिल्कुल सुई जैसी गर्मी चुभती है। तो फिर भी मैंने कठपुतली नृत्य ज़रूर देखा। तो स्टोरी क्या है, कठपुतली नृत्य देखने के लिए मैं राजस्थान गया और खूब घूमा वहाँ पर, और गर्मी इतनी थी कि बिल्कुल सुई जैसी गर्मी मुझे चुभ रही थी। तो यही हमारी ट्रिक है दोस्तों, ध्यान से देखिए आप। कठपुतली नृत्य से बना हमारा कठपुतली नृत्य जो कि राजस्थान का है, घूमा से बना हमारा घूमर, और सुई से हमारा बना सुई सीनी। ये सुई सीनी जो है ना, ये नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन काफ़ी बन रहा है, तो आप ध्यान रखिएगा। तो ये राजस्थान के तीन लोक नृत्य हैं जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। अगला आता है दोस्तों नागालैंड। नागालैंड के सांप जो हैं उनकी चोंच लंबी होती है, ठीक है। तो चोंच से हमारा बन जाएगा चोंग। तो नागालैंड का जो लोक नृत्य है वो कौन सा है? चोंग है। आपके दिमाग में ये बिल्कुल सेट हो चुका है, आपको भी नहीं पता है पर आपके दिमाग में फिट हो चुका है। कभी भी आप एक क्वेश्चन देखोगे ना, आपके।